हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education & News। बहुत से बच्चे कह रहे हैं कि सर एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करें, और दूसरा कुछ बच्चों को आज एडमिट कार्ड अभी डाउनलोड करने में दिक्कत आनी शुरू हो चुकी है। जैसा कि मैंने पहले ही कहा था कि टेक्निकल एरर आएगा, एक बार वेबसाइट थोड़ी डाउन होगी लेकिन बाद में ठीक हो जाएगी। तो देखो, पहले तो डाउनलोड कैसे करना है। देखो, सबसे पहले आपको इस प्रकार से R U H S dot O R G, ये इसकी वेबसाइट है मेरे दोस्तों, इसे आपको ओपन करना है। ठीक है, वेबसाइट ओपन करने के बाद आपको एडमिशन में जाना है। एडमिशन में जाने के बाद आपको नर्सिंग पर क्लिक करना है। ठीक है, जैसे ही नर्सिंग पर क्लिक करते हो, यहाँ पर आप देखिएगा, यहाँ पर आपको एक इंटरफेस दिखेगा। इस इंटरफेस पर सेंट्रलाइज एडमिशन सेशन 2021-22, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये इंटरफेस आएगा इस प्रकार से। इस इंटरफेस में आपको इस BSc NURSING पर क्लिक करना है। ऊपर ही ऊपर जहाँ लिखा हुआ है BSc NURSING, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने यह इंटरफेस खुलेगा। देखिए, इस इंटरफेस में आपको या तो आप यहाँ पे क्लिक कर दो, click here to download admit card, या आप यहाँ पे क्लिक कर दो, click here to download admit card. देखो, फिलहाल फॉर्म नंबर को रिकवर करने का ऑप्शन दिया नहीं है मेरे दोस्तों। अब बहुत से बच्चों की एक दिक्कत है कि सर मेरे पास में फॉर्म नंबर नहीं, अब मैं क्या करूं, ठीक है ना, ये बहुत से बच्चों को दिक्कत है। तो देखिएगा, यहाँ पे आपको कैंडिडेट लॉगिन का ऑप्शन मिल रहा है और डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, बिना पासवर्ड के केवल फॉर्म नंबर से आप जो है फॉर्म डाउनलोड कर पाओगे। जैसा कि मैंने आपके सामने एक डाउनलोड करके दिखाया था, मैं और आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। उस बालक की डेट ऑफ बर्थ अब मुझे चूँकि याद नहीं है, ठीक है ना, तो इसलिए मेरे दोस्तों यहाँ पे ये आपके सामने है एडमिट कार्ड वाला। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर हम फॉर्म नंबर भी सही डाल रहे हैं, डेट ऑफ बर्थ भी सही डाल रहे हैं और कंटिन्यू पे क्लिक कर रहे हैं तो भी एरर आ रहा है लिखा हुआ। तो इसके बारे में मैं क्लियर कर दूं आपको, क्योंकि अब दिक्कत ये है ना कि बहुत ज़्यादा यूज़र आ रहे हैं वेबसाइट पर, तो आधा घंटा या एक घंटे के लिए किसी एक आध स्टूडेंट को ये दिक्कत आ सकती है, या फिर जिनके इंटरनेट की स्पीड स्लो है उनको भी ये दिक्कत आ सकती है। आप फॉर्म नंबर भी सही डाल रहे हो, डेट ऑफ बर्थ भी सही सही डाल रहे हो, और जैसे ही कंटिन्यू पर ओके कर रहे हो, यहाँ पर इनकरेक्ट का ऑप्शन आ रहा है, did not match का ऑप्शन आ रहा है। तो आप समझ लेना कि या तो आपकी वेब की जो स्पीड है नेट की वो स्लो है, या फिर मेरे दोस्तों इसका थोड़ा सर्वर डाउन है। ठीक है, सर्वर तो कोई भी वेबसाइट हो मेरे दोस्तों, जब उस पर ज़्यादा यूज़र आते हैं, ज़्यादा लोग उसको विजिट करते हैं, तो थोड़ी डाउन हो जाती है साइट, लेकिन थोड़ी देर के बाद वो ठीक भी हो जाती है, तो कोई दिक्कत नहीं। अब अगर डाउनलोड नहीं हो रहा है तो एक घंटे बाद, दो घंटे बाद या इवनिंग के टाइम में आप जो है डाउनलोड कर लेना, ठीक है।
डाउनलोड करने के बाद मैंने आपको बताया ही था, अभी थोड़ी देर पहले एडमिट कार्ड डाउनलोड करके बताया था। तो डाउनलोड करने के बाद में मेरे दोस्तों आपको एक बात का ध्यान रखना है। क्या सर? ध्यान आपको यह रखना है कि उस एडमिट कार्ड पर आपको अपना एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगाना है। यदि आपके पास पासपोर्ट साइज फ़ोटो ठीक वही है जो आपने फॉर्म भरा था, वो फ़ोटो अब अगर आपके पास है तब तो वही लगा देना, अगर वो नहीं है तो उसके जैसा एक फ़ोटो खिंचवा के लगवा देना, ठीक है, ओके। बाकी अब आपके सेंटर डिक्लेयर हो चुके हैं, तो अब आपको क्या है कि मेरे दोस्तों Vijay Education & News पर लगभग पचास हज़ार बच्चे जुड़े हुए हैं, जिनमें हमारे नर्सिंग के और RUHS के अंदर करीब करीब पच्चीस हज़ार बच्चों के आसपास जो फॉर्म भरे हैं, ठीक है, इनमें से भी बीस हज़ार बच्चे अपने चैनल पे जुड़े हुए हैं। तो किस स्टूडेंट का कहाँ पर सेंटर आया है, इसके लिए मैं कल शाम को एक डिस्कशन पैनल स्टार्ट करूंगा, जिसमें आप आपस में डिस्कस कर लेना कि किसका सेंटर कहाँ पर है। यदि जैसे कोई दो फ्रेंड है या ठीक है ना, आप लंबे समय से इस क्लास को ले रहे थे, तो आखिर आपका सेंटर कहाँ पे आया है, कितने बच्चों का सेंटर एक ही जगह एक ही हॉल में आया है, ठीक है ना। इसके लिए अपने एक डिस्कशन पैनल खोलेंगे, उससे आपको कुछ फ़ायदा होगा। एक तो ये फ़ायदा होगा कि कौन सा सेंटर सिटी में, कौन सा सेंटर सिटी के बाहर है, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें मैं आपको कल इवनिंग के समय लाइव क्लास में बताने वाला हूँ, ठीक है ना। तब तक आप एडमिट कार्ड निकाल लेंगे और आपको भी पता चल जाएगा कि आपका सेंटर कौन सा है। तो जो मेनली जयपुर के बाहर के बच्चे हैं उनको मैं पूरी तरह से जानकारी दूंगा कि आपको कहाँ पे उतरना है, सेंटर में कैसे जाना है, सेंटर कितना आपका दूर है, आपको पूरा कमेंट बॉक्स में मुझे बताते रहना है। और कल शाम को कितने बजे मेरे दोस्तों, कल शाम को सवा पाँच बजे अपन जो है डिस्कशन पैनल शुरू करेंगे, जिसमें आपके एग्ज़ाम सेंटर का विश्लेषण करेंगे कि अपने जो क्लास में जुड़ने वाले जो बच्चे हैं उनमें से किसका सेंटर कहाँ पे आया है, कौन सा सेंटर कितना दूर है, कुल कितने सेंटर बनाए गए हैं, ठीक है, और हर एक सेंटर पे कितने स्टूडेंट एग्जाम देंगे, ठीक है, मैं कंप्लीट जानकारी आपको देने वाला हूँ, ठीक है। इसके अलावा मेरे दोस्तों आज आपको सवा पाँच बजे शाम की मैराथन क्लास में जुड़ना है, जिसमें मैं बायो के आज पांच इंपॉर्टेंट टॉपिक का रिवीजन करवाऊंगा। आज बायोलॉजी के मैं कितने टॉपिक का रिवीजन करवाने जा रहा हूँ, पांच इंपॉर्टेंट टॉपिक का रिवीजन करवाने जा रहा हूँ। और पांच टॉपिक के टोटल लगभग मेरे दोस्तों सौ प्रश्नों को मैं रिवाइज करवाने वाला हूँ। सौ एमसीक्यू आज बायो के मैं रिवाइज करवाने वाला हूँ। तो एक बार जिनको एडमिट कार्ड को लेकर के परेशानी हो रही है, जिनके एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहे हैं, वो पहले तो चिंतित नहीं होना उनको। बार बार कॉल कर रहे हैं मेरे को, सर एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा, नहीं हो रहा। तो मैंने पहले ही कह दिया साइट को लेकर के इश्यू है, थोड़ी देर बाद में सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। दूसरी बात सुन लो, एग्ज़ाम की डेट तो क्लियर है ही, पच्चीस जनवरी को एग्ज़ाम है। एग्ज़ाम का टाइम भी क्लियर है। एग्ज़ाम का टाइम क्या है? तो सर एग्ज़ाम का टाइम एक बजे से तीन बजे का है, ठीक है। एग्ज़ाम सेंटर पर कितने बजे पहुंचना है? बारह बजे, एक घंटे पहले तो पहुंचना है रिपोर्टिंग करने के लिए, लेकिन आपको साढ़े ग्यारह जाना पड़ेगा, क्योंकि बारह बजे तो आपको एंट्री देंगे अंदर, तो आपको साढ़े ग्यारह ही जाना है सेंटर पर, ठीक है। ये भी समझ लो आप लोग। इसके बाद में ड्रेस कोड को लेकर के मैंने पहले ही कहा, बिल्कुल नॉर्मल ड्रेस आपकी होनी चाहिए। जैसे बाकी वाले एग्ज़ाम में ड्रेस कोड होते हैं वैसे ही इसमें ड्रेस कोड है। ये भी एक एग्ज़ाम है, ऐसा नहीं है कि अपने मन के मुताबिक कुछ भी नहीं पहन के जा सकते, ठीक है। जो नॉर्मली एग्ज़ाम का अनुशासन होता है वो यहाँ पर भी होगा, ठीक है मेरे दोस्तों। तो इसलिए आप एक बेसिक यूनिफॉर्म होनी चाहिए, जैसा आपका मन संतुष्ट हो जाए कि हाँ ये चल जाएगी, ठीक है ना। तो मेरे दोस्तों इन इन बातों का ध्यान रखना है। बाकी जैकेट वगैरह ये पहन के ज़रूर जाना है, स्वेटर वगैरह पहन के ज़रूर जाना है। अगर आपको उतारने के लिए कहें तो आप सेंटर के बाहर आराम से रख सकते हैं। हर एक एग्जामिनेशन सेंटर के बाहर कोई ना कोई व्यवस्था ज़रूर मिलेगी, ठीक है ना। तो मेरे दोस्तों ये भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ। वैसे एग्ज़ाम दिन में है तो इतनी ज़्यादा ठंड वाला इश्यू रहेगा नहीं, ठीक है ना। अगर सुबह का जल्दी एग्ज़ाम होता तो दिक्कत ज़रूर रहती, ठीक है। ये भी मेरे दोस्तों महत्वपूर्ण बात थी, आपको बतानी थी, मैंने बता दी। इसके अलावा बहुत से बच्चे कह रहे हैं सर हमारे फॉर्म नंबर मेरे पास नहीं है, मेरा फॉर्म खो गया है। तो उन बच्चों को मैं कहना चाहता हूँ कि फ़िलहाल फॉर्म रिकवर का ऑप्शन नहीं दिया है, लेकिन मुझे लग रहा है कि आज शाम तक आपका ऑप्शन आ जाएगा फॉर्म नंबर रिकवर करने का, ठीक है ना। मेरा भी प्रयास चल रहा है, ठीक है ना, तो हम प्रयास करेंगे। मनोज सर को मैंने ईमेल भी कर दिया है, ठीक है ना। तो हो सकता है कि वो पैरामेडिकल और फार्मेसी में फॉर्म नंबर रिकवर का ऑप्शन उन्होंने डाला था, तो शायद BSc NURSING में भी थोड़ी देर बाद में ऑप्शन डाल देंगे। ऑप्शन नहीं डालेंगे तो अपन प्रयास करेंगे और ऑप्शन डलवा देंगे, ठीक है। आप निश्चिंत रहें। ओके मेरे दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। और हाँ, एक और जाते जाते न्यूज़ वो ये मेरे दोस्तों कि बहुत से बच्चों ने मेरे पास में एक हज़ार से भी ज़्यादा बच्चों ने मॉडल पेपर के लिए आज जो है रजिस्ट्रेशन किया है। उन सभी बच्चों को मैं कहना चाहता हूँ, उन सभी बच्चों को मैं कहना चाहता हूँ कि आप जो हैं यदि थोड़ा पाँच मिनट दस मिनट अगर मॉडल पेपर लेट होते हैं तो कॉल नहीं करें, ठीक है ना, केवल मैसेज डाल दें तो मैं भेज ही रहा हूँ। और अगर किसी बच्चे को मॉडल पेपर चाहिए तो तुरंत मॉडल पेपर लीजिएगा मेरे दोस्तों, nine eight two eight seven two one two two nine. बहुत बड़ा ऑफर चल रहा है। आज जो मॉडल पेपर लेगा आज और कल में उसे केवल पिचहत्तर रुपये में मॉडल पेपर मिल रहे हैं, जिसमें मॉडल पेपर के साथ क्वेश्चन बैंक में फ्री में दे रहा हूँ। एक हज़ार से भी ज़्यादा प्रश्न हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में, और हर एक प्रश्न का विस्तृत सॉल्यूशन भी साथ में है। तो मेरे दोस्तों अगर आपको लेना है तो आप इस नंबर पे फ़ोन पे, गूगल पे या पेटीएम पिचहत्तर रुपये करके उसका स्क्रीनशॉट लेकर के पुनः इसी नंबर पे भेज दें। तो मेरे दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।